डियर फ्रेंड्स, आज के हमारे इस वीडियो में मैं आपको table tricks करवाऊंगा, कैसे हम किसी भी बड़ी से बड़ी टेबल को आसानी से लिख सकते हैं वो हमें सीखना है। ऐसे ही मैं आपको टेबल ट्रिक की एक सीरीज़ अपलोड करने वाला हूं अपने यूट्यूब चैनल पर, तो उसको आप फॉलो कर सकते हैं। सबसे पहले फर्स्ट ट्रिक आज हम शुरू करेंगे। सबसे पहले हमारे पास मैंने कुछ यहाँ पे टेबल्स लिखी हुई हैं, जैसे 21, 31, 61। तो इनको आप नॉर्मल अगर वे में करेंगे तो बहुत ही हमें मुश्किल लगता है टेबल्स को याद रख पाना, और बहुत से बच्चे इनको मल्टीप्लाई कर कर के देखते हैं, जिससे बहुत टाइम कंज्यूम होता है मैथ कैलकुलेशंस में। तो इस तरह से मैं table tricks आपको बताने वाला हूं, जिससे आप कोई भी बड़ी से बड़ी टेबल को आसानी से लिख सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल ये मैंने टेबल यहाँ पे लिखी हुई है, तो इसको कैसे हम लिख सकते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, काउंटिंग लिख देनी है। One two three four five six seven eight nine और लास्ट में two one zero, twenty one ten जा टू हंड्रेड। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, जिसकी टेबल हमें लिखनी है उसकी टेबल को यहाँ पे नॉर्मल वे में लिख दो। जैसे 21 था, 1 के लिए हमने काउंटिंग लिख दी और 2 के लिए 2 की टेबल, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, टू फोर जा एट, टू फाइव जा टेन, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू सेवन जा फोर्टीन, टू एट जा सिक्सटीन, टू नाइन जा एटीन। तो ये देखिए आपकी टेबल बनके तैयार हो चुकी है। ऐसे ही अगर हम 31 का एग्जांपल लेते हैं तो इसमें देखिए आप सबसे पहले आप क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे counting one two three four five six seven eight nine और लास्ट में 310। अब यहाँ पे अगर हमने 31 की टेबल लेनी है तो यहाँ पे फर्स्ट लेटर है 3, तो 3 की टेबल आपको सिंपल लिख देनी है। थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री फोर जा ट्वेल्व, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, थ्री सिक्स जा एटीन, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन। तो ये देखिए 31 की टेबल आपकी बन के तैयार हो चुकी है। कितनी आसानी से हम इन टेबल्स को कर सकते हैं। तो यहाँ पर इसी वे में एक बड़ा एग्जांपल हमने लिया है 61 का। तो 61 की टेबल अगर हमें बनानी है तो कैसे बनेगी, सबसे पहले आपको क्या लिख देना है यहाँ पे counting one two three four five six seven eight nine and last one is six one zero. अब आप यहाँ पे क्या लिखेंगे, 6 की टेबल, सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व, सिक्स थ्री जा एटीन, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, सिक्स फाइव जा थर्टी, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, सिक्स सेवन जा फोर्टी टू, सिक्स एट जा फोर्टी एट, सिक्स नाइन जा फिफ्टी फोर और ये आपकी टेबल बनके तैयार हो चुकी है। देखिए कितनी आसानी से हम जो है इस ट्रिक का यूज करके इन टेबल्स को बना सकते हैं। इस ट्रिक में बेसिक क्या था हमारा कि जिसके पीछे वन आता हो, ठीक है। इन टेबल्स में वन वाली टेबल्स हमने कवर की हैं, जिनके पीछे आपको वन मिलेगा लिखा हुआ, उन टेबल्स के लिए आप इस ट्रिक का यूज कर सकते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना होगा, साइड में लिख देनी है काउंटिंग वन टू टेन और फिर जो भी हमारा नेक्स्ट वर्ड होगा उसकी टेबल उसके साथ लिखने से आपकी फुल टेबल आपको मिल जाएगी कंप्लीटली। ऐसे ही कुछ बड़े एग्जाम्पल भी हम लेके नेक्स्ट हम लेंगे 91 की टेबल। यहाँ पर आप क्या लिखेंगे, one two three four five six seven eight nine और लास्ट में हो जाएगा हमारा नाइन वन ज़ीरो। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे लिख देनी है नाइन की टेबल। नाइन वन जा नाइन, नाइन टू जा एटीन, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव, नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर, नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री, नाइन एट जा सेवेंटी टू और नाइन नाइन जा एटी वन। तो देखिए आपको इस इतनी बड़ी टेबल को कितनी आसानी से आप इसको कर सकते हैं अगर आपको ये ट्रिक आती है तो। ऐसे ही एक और बड़ा एग्जांपल हम लेते हैं। यहाँ पे जैसे 401 है तो पहला काम होगा हमारा यहाँ पे काउंटिंग लिखने का, one two three four five six seven eight nine और लास्ट वन हो जाएगा हमारा फोर ज़ीरो वन ज़ीरो। अब यहाँ पे क्या करेंगे हम, बीच में एक्स्ट्रा ज़ीरो आ रहा है हमारे पास तो हम ज़ीरो यहाँ पे एक और ऐड कर देंगे सबके आगे। तो ये ज़ीरो ऐड करने के बाद यहाँ पे फोर है तो फोर की टेबल हम लिखेंगे, फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट, फोर थ्री जा ट्वेल्व, फोर फोर जा सिक्सटीन, फोर फाइव जा ट्वेंटी, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर, फोर सेवन जा ट्वेंटी एट, फोर एट जा थर्टी टू एंड फोर नाइन जा थर्टी सिक्स। तो देखिए इतनी बड़ी टेबल को हम कुछ ही सेकेंड्स में कंप्लीट कर पा रहे हैं। तो ये थी हमारी आज की टेबल ट्रिक फर्स्ट। ऐसे ही और नई नई table tricks हम अपने चैनल पर अपलोड करने वाले हैं, उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन जल्द से जल्द मिल सके। और लाइक कीजिए और शेयर कीजिए इस वीडियो को। धन्यवाद।